वर्ल कप जीतने के लिए भारत के अलावा भाई कौन सी टीम है जो फेवरेट मानी जाएगी शुब्मन गिल का फॉर्म टाटा इबिल के बाद बहुत साधारन रहा है अगर ऐसे ही चलता रहा तो क्या वर्ल कप 2023 में उनकी जगा पे भी सवाल उट सकते हैं क्या तिलक वर्मा ह हो सकते हैं थोड़े से left field selection for the middle order क्या ये संभव है और क्या ऐसा है कि सभी टीमों के पास कोई ना कोई तो spin bowling all rounder है कोई बैटर जो spin डाल लेता है चाहे हो मैक्सवल हो या जो रूट हो भारत के पास ऐसा नहीं है समस्याएं है क्या आपके सवाल मेरे जवाबों का समय तो पक दूस्त रही है अब ज़रा आपके सवालों को एक एक करके ले लेता है पड़ा मजा आता है आपके सवालों के जवाब देने में और शुरुवात में अर्ची वो किये ये रियल शुब ने पूछ लिया पहला सवाल इन्होंने पूछा भे गिल का फार्म आई बिल के बाद इन्होंने तो शब्द ले दिया दिसास्टर के भई इस बीन डिसास्टर इफी परफॉर्म्स तिल दी एंड ऑफ दे वोल्ल कॉप अरे तिल दी एंड दी एशा कप तो फिर क्या उनके प्लेस पे खत्रा होगा वोल्ल कॉप 2023 में सी पहला तो मेरा एक बात बहुत मैं अल्मो अगर आपके पास वो अल्मुस सभी टॉप और बैटर्स के पास होता है इसी वज़ास उनको जगा मिलती है तो रंग बन जाते है तो I am almost convinced कि शुबन गिल का फॉर्म में ऐसा नहीं रहने वाला है I can't say कि आखरी के दो D20I में कैसा रहेगा क्योंकि वो थुरा फॉर्माट आपको तंग कर सकता है लेकिन जैसी अब ये इश्यकप में पहुंचेंगे वहाँ पर कैंडी में हमारे मैचिस होंगे वाल पे एक नेपाल से मैच मिलेगा एक पाकिस्तान से मिलेगा मुझे तो करन भी बताया तो आपको 5 October को World Cup शुरू होता है 5 September को अपन अपना प्रोविजनल स्कॉर्ड अनौंस करना पड़ेगा आपको एक महीने पहले करना पड़ता है फाइनल स्कॉर्ड भी आपको पंधना तक तो करना ही बड़ेगा रहा है तो अपना स्कॉर्ड डिसाइड कर लो तो एश्या कप की टीम में तो होने वाले हैं मुझे लगता है एश्या कप में रन बनाएंगे लेकिन अगर चलिए मान लीजे नहीं बन रहे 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 अब ये श्रयांश जी का सवाल है ये पूच रहे हैं कि विल संजु सामसन में किस पोजिशन तीम इंडिया इंडिया इस करियर विल एंड लाइक अंबती राइडू स्थीप अलब संजु का उमर कितनी है अग्यान ऑफ संजु का उमर बताई है संजु कहाता है डाथा साल के अभी लूच यह उसके बाद संजु का समस्या नहीं है और वहीं समस्या का होता है इस क्ज़ता है अठाइस मनत्य साल का लड़का हो अभी तो एक 2024 का वल्लकप है फिर उसके बाद क्रिकेट बहुत है तो ऐसा नहीं है कि समय नहीं है या फिर जगा नहीं है एक अट दिस पॉंट इन टाइम क्येल राहूल अगर उपलब्ध हो जाते हैं तो मुझे वल्लकप की टीम में नजर नहीं आएंगे मुझे नहीं लगता कि वो इश्यकप की टीम में भी नजर आएंगे लेकिन अगर केल राहू नहीं है तो इश्यकप में आप उनको खेलते वे भी देख सकते हैं टीम में तो पक्का देखेंगे और हो सकता है कि विश्यकप तक भी मतब इनका ये सवाल आया है ये दिखविजय जी का है एक बाद में भी सवाल था अच्छी सवाल ही गठे कर लेते हैं बड़ा अच्छा एक सवाल था कि पार्ट टाइम बोलर्स का था ये ये अच्छा था ये देखो ये निक रावत जी का भी है ये भी कह रहे है कि 2011 World Cup में हमारे पास सच्छी निलुकर और जो रूट सच्छी निलुकर हमारे पास थे यूरा सिंग भी थे यहां पर देखे तो जो रूट है लिएम लिविंग स्टन है पार्ट ताइम आप स्पिंट डाल लेते हैं तीमों के पास पास पार्ट टाइम स्पिंटर से हमारे पास नहीं है तिलक वर्मा के सवाल के साथ बड़ा प्यार से वह एक्चली जुड जाता है तिलक वर्मा कुट भी थे एक्स फैक्टर आपको लगता है यूजी चहल रहो चाहर टीम में आजाते हैं आपको लगता है बिशप्पन सारे मैच खेलने वाले हैं पता चर्द दिनेशकार चाहर दिखा जाते हैं तो ये वर्लक वर्मा के रिहास ने हमारे समझाया है कि कोई नो कोई वाइल काड तो होता है तो वाइनोट तिलक वर्मा अभी एक जगा खाली है अभी तो वो सूर्य कुमार यादब की और तिलक वर्मा में से कोई एक हो सकता है कि पंदना का हिस्सा बन जाए तिलक वर्मा I mean he's such a tempting option कि lefty batting middle order में lefty मिल गया थोड़ी से offspin जिसकी चर्चा भी आपने भी की है तो he is an option but currently an option शाय दिसकी बजह से अभी एश्यकप का squad भी निया है एश्यकप का squad आएगा तो आपको एडिया हो जाएगा कि के लाहूल और श्रेय सेयर उपलब्ध है नहीं है अगर मालीजी इस वाले tournament ले उपलब्ध नहीं होते तो मैं आपको आप उनको खेलते वह देखेंगे ODI में उनकी एश्यकप का हिस्सा होंगे अगर श्रेय सेयर और के लाहूल उपलब्ध नहीं हो तो यह भी हो जाएगा तो वोल्ड कप भी हो सकता है एक यह सवाल है जिवाल अगरवाल जी का है यह पूच रहे हैं जान पूच के T20 सीरीज जोरी उसमें आपने एक लोर एंड टेल एंड बैटर को पिक नहीं किया शादूल ठाकूर दीपक चाहर वाशंग्टन सुन्दर किसी को आपने नहीं रखा आपने परपस ही लगता है पतर यह जैनुवन ओर साइड की आर्ट नंबर का बैटरा पिक करना भूल गया हूँ प्रफिश पड़ लगता है कि भूल गया है आपको क्या लगता है चिरी मुझे लग रहा है भूल गया है क्योंकि भॉशी तो खेल रहे था यह अभी आर्लेन भी जाहेंगे तो फिर यहां क्यों नहीं है औप्शन थे औप्शन का इस्तवाल नहीं किया वाई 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 माई वाई एक यह रियल शुप जी का सवाल है यह पूच रहे कि आशारदू ठाकोर कनफर्म्ड चौथे इंफास बोलर है भाई अभी तक तो यहीं लग रहा है बहुत विकेट्स करता है बंदा, विकेट निकालता है, आगे डाले, शॉट डाले, वाइड डाले, कैसी भी डाले, वाइड विकेट निकालता है, Lord ठाकुर के आगे हम सब नतमस्तक हैं, तो Lord मेरी टीम में होने की चांसे बहुत-बहुत ब्राइट है, यह पूछ रहे हैं, आरुश जी पूछ है कि, going into the Asia Cup and then the World Cup, who should be the opener alongside Rohit है, Shubman is not in good form and Kishan is doing well, I think यह तीनों तो obviously टीम का हिस्सा होंगे, रहित कप्तान है और Shubman Gill और Rishan Kishan दोनों टीम का हिस्सा होंगे, तो अगर Shubman का form थोड़ा सा भी डगमगा है, जैसा भी डगमगा रहा है, और कहीं उनकी गाड़ी पटरी प को ओपन करते में नजर आ सकते हैं, और it won't be a bad thing, क्योंकि भाइक दोस्तों तो इन्होंने भी मारा है, वंडे क्रिकेट में, और अभी तीन मैक में तीन पचास ही मारे है, और जब यह खेलता है, यह फिर वो परसनल माइल स्टून की तरफ तो खेलता हो, दिखता ही नहीं है, फिर यह तावर तोर सुरुबात देता है, left-right combination भी हो जाएगा, हमारी support pitches भी हो जाएगी, इशान किष्ण कुट भी दाट का, यह अच्छा सवाल है, यह अच्छा सवाल है, यह अच्छा सवाल है कि हमारे नेपाल के हमारे followers का है, इन्होंने पूछा है कि how does, how do you feel about Nepal cricket team coming to the Asia Cup, Suvash Chandji का यह सवाल है, I am very happy, very excited, यहां पर मैं अच्छीन का T20 लीग भी हुरी थी, मैं उसको फॉलो कर रहा था, वहां पर रहा है रहा है, फिर दिपेंदर सिंगेरी भी है, बहुत सारे actually खिलारी है, जिनको मैं बहुत करीब से देख रहा था, मैंने का देखता हूं कैसा क खेलते हैं, इंडिया के ग्रूप में है, I think Nepal is a wonderful story, I really want Nepal to do well क्योंकि, क्रिकेट यह सोल यहीं बस्ती है, आरे इशा में बस्ती है, और नेपाल अच्छा करेगा तो मैं को दिल से बड़ी कुशी होगी, मतलब हमें मतारा ना, आकिस्तान को राज ना, मतलब, ठीक है, it's okay, है, यह KPC, KP Creations का भी है, वो भी कह रहा है, love your commentary sir, और India फेवरेट है या नहीं है, see India फेवरेट तो है, योगि घर पे हो रहा है, तो फेवरेट तो ज़रूर होगी, और अगर आप पिछले तीन World Cup उठा के देखें, तो Australia में हुआ तो Australia जीती, England में हुआ तो England जीती, उससे प फेवरेट, frontrunner है, पर इनके लावा जब तीन और semifinalist हो सकते हैं, वो है Pakistan, Pakistan की ODIT बहुत अच्छी है, England, Australia, यह चार टीम मुझे लगता है, कि आपको semifinal में खेलती भी दिख सकती है, अगर इन में से कोई नहीं खेलेगी, तो मुझे थोड़ी सी हैरानी होगी, और हैरानी वैसे होती है, जब World Cup होता है, क्योंकि New Zealand वाले कह रहे हैं, हेलो हेलो, हम भी आये हैं, ICC event है, पर आखरी ICC event में क्या किया था, T20 World Cup में, तो अब आखरी सवाल जो है, वो यह है कि क्या आप World Cup में कॉमेंटरी करोगे, यह प्रो गेमर्जी है, देखिजी अभी तब तब तो चैनल के उपर आपके साथ थोड़ी गुफ्दू करता न जराऊंगा, कुछ ना कुछ डिजिटल और करने का प्रयास किया जाएगा, पर देख के, लेट सी, लेट सी, अभी तक World Cup में कॉमेंटरी की ओफर नहीं है, तो yes, no, at this point, yes, no, अभी के लिए, no, I am not commentating at this point in time, क्योंक प्यार, sorry, अगली बार और सवाल लिने का प्रयास करेंगे, और एक और दूमिया फेवर, अपने जो सवाल का जवाब मिले आपको, तो मिल गया है, तो उसको क्लिप को आप डाउनलोड कीजिए, उसको फ़रा क्लिप कीजिए, और अपने सोशल बे डाली, मुझे टैक कीजि झाली, और सवाल यहाब मिले अपने सोशल धे जवाल का जो से पस्क्राइब कीजिए लिने का जवाब मिले आपको, यट वाली बार वाली, मुझे गार ने जवाली, कीजिए और दूमिया जवाली, मुझे लित ड़को, और ये प्रो 사ई प्रनी, और रो